नमस्कार, आज के हिंदी समाचार में आप सभी का स्वागत है। सबसे पहले मुख्य समाचार। SAIL राउरकेला इस्पात संयंत्र के एचआरडीसी में डिजिटल परिवर्तन एवं उद्योग 4.0 कार्यशाला आयोजित। SAIL राउरकेला इस्पात संयंत्र के वेस्ट टू वेल्थ सीएसआर पहल के तहत ड्रैगन फ्रूट की खेती इकाई का उद्घाटन। और आज़ादी का अमृत महोत्सव की कड़ी में आज के व्यक्तित्व हैं डॉक्टर धीरेन्द्र नाथ पटनायक। अब समाचार विस्तार से। SAIL राउरकेला इस्पात संयंत्र के एचआरडी सेंटर में 21 सितंबर को डिजिटल परिवर्तन एवं उद्योग 4.0 पर एक दिवसीय संवेदीकरण कार्यशाला का आयोजन किया गया। इस अवसर पर कार्यपालक निदेशक वर्क श्री एस आर सूर्यवंशी ने मुख्य अतिथि के रूप में उपस्थित होकर कार्यक्रम का उद्घाटन किया। इस अवसर पर मुख्य महाप्रबंधक एचआरडी सुश्री राजश्री बनर्जी, मुख्य महाप्रबंधक आई एवं ए श्री एस पाल चौधरी, मुख्य महाप्रबंधक सी एवं IT Shri के सेनगुप्ता और RSP के कई वरिष्ठ अधिकारी भी उपस्थित थे। विभिन्न विभागों के कुल 30 कार्यपालक और गैर कार्यपालक प्रतिभागियों ने दोनों सत्रों में भाग लिया। कार्यक्रम का मुख्य उद्देश्य डेटा अंतर्दृष्टि के माध्यम से स्फूर्ति, गुणवत्ता, उत्पादकता, लाभप्रदता, ग्राहक अनुभव, पर्यावरण और सामाजिक दायित्व के लिए उद्योग के सर्वश्रेष्ठ निष्पादन लक्ष्य को प्राप्त करना है। अपने संबोधन में श्री सूर्यवंशी ने बदलते समय और उभरती प्रौद्योगिकियों के मद्देनजर डिजिटल परिवर्तन और शिक्षण एवं विकास नीति के मजबूत करने के महत्व पर जोर दिया। उन्होंने सभी से डिजिटल पारिस्थितिक तंत्र के बारे में अपनी समझ बढ़ाने और नेतृत्व को उत्प्रेरित करने का आग्रह किया ताकि सूचना प्रणाली और डिजिटल नवाचारों के विकास का लाभ उठाया जा सके। इस अवसर पर बोलते हुए श्री पाल चौधरी ने डिजिटल परिवर्तन और कौशल विकास के लाभों पर प्रकाश डाला एवं सभी से RSP के डिजिटलीकरण प्रणाली को मजबूत करने और इसे हरित इस्पात का उत्पादन करने वाला विश्व स्तरीय निगम बनाने का आग्रह किया। प्रारंभ में मुख्य महाप्रबंधक एचआरडी सुश्री राजश्री बनर्जी ने स्वागत भाषण दिया, जबकि महाप्रबंधक एचआरडी श्री के श्रीनिवास ने धन्यवाद ज्ञापित किया। वरिष्ठ इंस्ट्रक्टर एचआरडी श्रीमती समिता मिश्रा ने कार्यक्रम का संचालन किया। गणमान्यों ने औपचारिक दीप प्रज्वलित कर और राष्ट्रगान गाकर कार्रवाई की शुरुआत की।
इसके बाद डिजिटल परिवर्तन उद्योग 4.0 विषय पर आयोजित विभिन्न सत्रों का संचालन मुख्य महाप्रबंधक आई एवं ए श्री एस पाल चौधरी, मुख्य महाप्रबंधक सी एवं I T Shri के सेनगुप्ता, महाप्रबंधक प्रभारी ई एवं ए श्री अनूप जेना, महाप्रबंधक एचआरडी श्री के श्रीनिवास और एनआईटी राउरकेला के प्रोफेसर डॉक्टर डी पी आचार्य द्वारा किया गया। हाल ही में SAIL राउरकेला इस्पात संयंत्र के पार्श्वांचल विकास संस्थान सेक्टर 20 में ड्रैगन फ्रूट की खेती इकाई का उद्घाटन मुख्य महाप्रबंधक गुणवत्ता श्री आतिश सरकार द्वारा registrar NITR professor Rohan Dhiman के उपस्थिति में किया, किया गया। यह परियोजना राष्ट्रीय प्रौद्योगिकी संस्थान राउरकेला के सहयोग से शुरू किए गए अपशिष्ट से संपदा कार्यक्रम के तहत है। इस अवसर पर महाप्रबंधक सीएसआर सुश्री मुनमुन मित्र, उप महाप्रबंधक सीएसआर श्री डी प्रधान, वरिष्ठ प्रबंधक सीएसआर श्री ए पति, एनआईटी राउरकेला से प्रोफेसर डॉक्टर राम प्रधान और दोनों संस्थानों के अन्य अधिकारी और कर्मचारी उपस्थित थे। कृषि इकाई पार्श्वांचल ग्रामों की महिला किसानों की शिक्षा के लिए स्थापित की गई है, जिनको मद्देनजर रखकर परियोजना को उनके अनुरूप उपयुक्त रूप से डिजाइन किया गया है। इस नकदी समृद्ध उत्पाद के विकास के प्रसार के लिए सुंदरगढ़ जिले में की गई ये एक प्रारंभिक पहल है, जो शुष्क और अर्धशुष्क परिस्थितियों में बहुत अच्छी तरह से पनपती है। उल्लेखनीय है कि RSP के सीएसआर विभाग और एनआईटी राउरकेला में संयुक्त रूप से मई 2021 में हस्ताक्षरित समझौता ज्ञापन एमओयू के अनुसार चार साल के लिए वेस्ट टू वेल्थ यानी कि अपशिष्ट से संपदा परियोजना लिया है। इस परियोजना का उद्देश्य पार्श्वांचल ग्रामों की 700 छोटी महिला किसानों को जैविक खेती की तकनीक और स्मार्ट और सतत खेती के तरीके से प्रशिक्षित करना है। इस परियोजना में सीएसआर परिसर में पहले से लागू की गई पहलों पर आधारित अनुसंधान के लिए RSP का सहयोग भी शामिल है। आज़ादी का अमृत महोत्सव समारोह के उपलक्ष्य में SAIL Rourkela Steel Plant Orissa के कुछ प्रसिद्ध और कुछ कम जाने माने हस्तियों पर समाचारों की एक कड़ी प्रस्तुत कर रहा है। आज के व्यक्तित्व हैं डॉक्टर धीरेन्द्र नाथ पटनायक। 1 फरवरी 1933 को मयूरभंज जिले के रायरंगपुर में जन्मे डॉक्टर धीरेन्द्र पटनायक उड़ीसी नृत्य के महान विद्वान और इतिहासकार हैं। वे उड़ीसी के पुनर्निर्माण और पुनरुत्थान के सबसे महत्वपूर्ण स्तंभ थे, जिन्होंने इस शास्त्रीय नृत्य की स्थिति को एक नई ऊंचाई तक पहुंचाया। उन्होंने स्वर्गीय कविचंद्र कालीचरण पटनायक के साथ सभी गुरुओं को इकट्ठा किया और साथ में उन्होंने नाट्य शास्त्र और भारतीय नृत्य के अन्य ग्रंथों में उड़ीसी नृत्य को पुनर्निर्माण की शुरुआत की। उड़िया में उनकी पुस्तक उड़ीसी नृत्य को उड़ीसी नृत्य में एक अग्रणी कृति माना जाता है। डॉक्टर पटनायक भारत सरकार के संस्कृति विभाग से राष्ट्रीय छात्रवृत्ति प्राप्त करने वाले पहले उड़ीसी नर्तक थे। उनकी भव्यता आज भी उड़ीसी नृत्य के नौसिखियों को प्रभावित करती है। उन्हें वर्ष उन्नीस में केंद्रीय संगीत नाटक अकादमी पुरस्कार और वर्ष 2002 में उड़ीसा संगीत नाटक अकादमी द्वारा कवि सम्राट उपेंद्र भंज सम्मान से सम्मानित किया गया। 1 जनवरी 2009 को उनका निधन हो गया। हिंदी समाचार कक्ष आज के लिए बस इतना ही। नमस्कार।